तो भाई आज का जो मार्केट था वो डाउन ट्रेंड का एक कोई सीन नहीं था कि आज से डाउन ट्रेंड शुरू हो गया है, डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया, जी नहीं। अभी मार्केट में बहुत दम बचा हुआ है और मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में है। तो कल कौन सा सेक्टर आपको बढ़िया दिखेगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए एक चीज़ आज का मार्केट से ये समझ में आया कि अगर समय रहते आप प्रॉफिट बुकिंग नहीं करोगे तो जैसे आईआरएफसी आज दस परसेंट, आठ, साढ़े आठ परसेंट के करीब आसपास डाउन आ गया, तो जो आपको मिल रहा था एक लालच में कि और अच्छा प्रॉफिट आएगा, और अच्छा प्रॉफिट आएगा, उस लालच में यहाँ पे आप फंस गए, आज गिर गया। अब आपको मतलब लगेगा कि दस दस परसेंट नीचे डाउन में आ रहा है। रेल विकास निगम शायद परसों मैं एक ऑफलाइन क्लास में जब बात कर रहा था तो ये सब स्टॉक पे कि अब अगर जो छोटा ट्रेडर है, स्मॉल ट्रेडर है, स्मॉल इन्वेस्टर है, तो उनको यहाँ पे पैसा निकाल लेना ही सही रहता है, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग जरूरी है। hdfc का छोड़ दो, इसका कुछ मर्जर वगैरह है तो उसकी वजह से थोड़ा दिक्कत है, इस बार का इसका रिजल्ट भी उतना अच्छा नहीं रहा, तो hdfc बैंक का अभी हम लोग बात नहीं करेंगे, इसको छोड़ो, इसके साथ रियल में प्रॉब्लम है। लेकिन ये सब स्टॉक जो रेलवे का जो भी स्टॉक था वो सब स्टॉक तो आपको पैसा दे रहा था, लेकिन आप सही समय पे एग्जिट नहीं किए तो लोग वापस से दस परसेंट नीचे। और देखो एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि कभी भी कोई स्टॉक इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से नहीं जाता, उसको डीप लगाना पड़ेगा, कोई भी नाइन्टी डिग्री पे नहीं चलता। अगर ये सब स्टॉक आप देखिएगा तो आईआरसीटीसी, रेल विकास निगम को आप देख लीजिए एक बार, इसका अगर चार्ट आप देखेंगे तो देखो रेल विकास निगम का अगर आप चार्ट देखेंगे तो मार्केट इस तरह से, इस तरह से कभी भी एकदम हमेशा याद रखिएगा, मार्केट 90 डिग्री में कभी नहीं चलता है। मार्केट को हमेशा हमेशा एक अच्छा एंगल माना जाता है कि मार्केट इस तरह से चले, ये सब जो ट्रेंड लाइन है ये सही रहता है मैक्सिमम चांसेस में, और यही अगर ब्रेक होता है तो शॉर्टिंग का अपॉर्चुनिटी मिलता है। तो यहाँ पे रेल विकास निगम में क्या हुआ था, रेलवे का अधिकतर शेयर आप देखिएगा तो उसमें इसी तरह का सब अब अच्छा खासा 90 डिग्री एंगल पे, तो यहाँ पे बुक कीजिए। अब आपको ज़रूरी नहीं है कि ना तो आप कभी भी कोई भी स्टॉक का टॉप पकड़ पाइएगा, ना उसका कभी आप बॉटम पकड़ पाइएगा। तो जहाँ पे मिले, जहाँ पे बुक हो गया, वही आपके लिए बेस्ट जगह है, वही आपके लिए बेस्ट जगह है। और नहीं तो आपको देखिए इतना लॉस, मतलब तीन दिन पहले जहाँ पे स्टॉक था उस जगह पे आ गया, हो सकता है कल फिर से एक बार गिरे, क्योंकि ज़रूरी है प्रॉफिट बुकिंग ज़रूरी है, ये लेवल इसको यहाँ पे आना इधर ज़रूरी है भाई, हर एक रेलवे का सारा स्टॉक में यही होगा। अब रहा बात कुछ स्टॉक आपको मैं दिखा दे रहा हूँ कि जो कल परसों तरसों अभी चलेगा और अच्छा चलेगा, उसको एक बार समझिएगा। सबसे पहले इस चीज़ को समझ लीजिए कि मार्केट में अभी भी डाउन ट्रेंड शुरू नहीं हुआ है, ठीक, मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में ही है। ये आप सेक्टर वाइज देख लीजिए, निफ्टी फिफ्टी अगर गिरा है तो निफ्टी फिफ्टी का गिरने का रीज़न है H D F C bank. H D F C bank, H D F C bank खुद आज अकेले मार्केट को डेढ़ सौ पॉइंट नीचे गिराया है निफ्टी फिफ्टी को। अगर H D F C bank का देखिएगा और देखिए कौन सा सेक्टर सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो मार्केट को गिराने में आज अहम रहा, वो सबसे ज़्यादा कौन सा सेक्टर है वो देख लीजिए। अगर आप मिड कैप में देखेंगे मात्र ढाई परसेंट। सेम निफ्टी का भी वही डेढ़ परसेंट रहा, लास्ट में रिकवर थोड़ा सा किया। उसके बाद अगर आप मार्केट का पब्लिक सेक्टर बैंक अगर देखेंगे तो आप देखिए यहाँ पे निफ्टी PSU bank, ये ये जो है यहाँ आप देखिए चार परसेंट, चार परसेंट इसमें है। अभी भी निफ्टी मीडिया बारह परसेंट सबसे, तो इसको तो हम छोड़ देते हैं, इसको कोई नहीं। आईटी में अभी भी तेज़ी है, आईटी कोई बहुत बड़ा कुछ उस तरह का करेक्शन नहीं हुआ है, मात्र zero point four eight percent. तो आईटी, निफ्टी आईटी में अभी भी तेज़ी है। एक सेक्टर आज भी था जो आपका आज ग्रीन में था, कौन था वो? निफ्टी का फार्मा, फार्मा सेक्टर आज देख लीजिए टॉप गेनर में वही है। मैं कुछ स्टॉक्स आपको अभी दिखाते रहा हूँ जो अभी ईयरली हाई पे है। निफ्टी फार्मा में देखिए, निफ्टी फार्मा आज ऐसा माहौल में भी जितना मार्केट इस तरह से गिरा है उसमें भी 1.66% का तेज़ी में रहा है निफ्टी फार्मा। तो जो सबसे ज़्यादा डेंट दिया है आज निफ्टी को वो पब्लिक सेक्टर बैंक, ठीक है, और सब बहुत बढ़िया तेज़ी, बहुत बढ़िया मिल रहा था, प्रॉफिट बुकिंग हुआ है। और 2024 जो है उसमें आपको इसी तरह का वॉलेटिलिटी देखिएगा हमेशा, मतलब 2024 एकदम फुल आपको ऊपर नीचे जिगजैग जिगजैग होगा, क्योंकि एक अच्छा ट्रेंड आपको मिल गया। हमेशा तीन फेज होता है मार्केट का, एक जब नॉर्मल सा मार्केट आपको एक ट्रेंडिंग मार्केट होगा, उसके बाद मार्केट में थोड़ा सा साइडवेज टाइप का आएगा, ठीक, उसके बाद एक डाउन ट्रेंड, तो डाउन ट्रेंड अभी चला, उसके बाद थोड़ा साइडवेज रहा, अभी अप ट्रेंड चल रहा था कुछ दिनों से, दो तीन महीना से, अभी मार्च अप्रैल तक आपको थोड़ा अप ट्रेंड का भी मूव दिखेगा, उसके बाद मार्केट इसी तरह से जिगजैग होगा। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। अभी भी आप फार्मा सेक्टर या फिर आईटी सेक्टर, निफ्टी आईटी में आप देख लीजिए, अगर आज का आप देखेंगे मार्केट का तो निफ्टी फिफ्टी में अगर टॉप गेनर में देखेंगे तो सात परसेंट सिप्ला में, सिप्ला में सात परसेंट सन फार्मा, मतलब फार्मा सेक्टर अभी भी चल रहा है। इवन बैंकिंग में आईसीआईसीआई बैंक भी दो परसेंट का ग्रोथ में आज रहा है। हीरो मोटोकॉर्प अगर आप देखेंगे कि ईयरली हाई पे कौन कौन चल रहा है स्टॉक, तो आप देख लीजिए यहाँ पे हीरो मोटोकॉर्प वन परसेंट के आसपास का तेज़ी में रहा आज, इतना मार्केट क्रैश होने के बाद भी पावर ग्रिड ईयरली हाई पे चल रहा है, सिप्ला, सन फार्मा, इन्फोसिस, ठीक है, जबकि हल्का करेक्शन है आईटी में। तो अभी भी आपको ये नहीं सोचना कि बड़ा क्रैश आ गया, जिस तरह से वीडियो बन रहा है कि मार्केट क्रैश मार्केट क्रैश, नहीं, नॉर्मल सा प्रॉफिट बुकिंग है जो लॉजिकल है, जो होना चाहिए, सिंपल सा चीज़ है। अगर इतना डर लगता है इस तरह का क्रैश से तो बेटर है कि आप इस जगह पे अगर इक्विटी में काम करते हो तो पूरा स्टॉक उठाओ। अभी बढ़िया है कि आपको डिस्काउंट में आपको मिलते रहेगा स्टॉक, अभी आप उठाओ फ्री में, मतलब फ्री तो नहीं, आप डिस्काउंटेड प्राइस पे स्टॉक उठा सकते हो अभी के डेट में। नहीं तो आप सबसे बढ़िया है आपके लिए म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट करो, रिस्क वगैरह अपना देख करके, और बेस्ट है वहाँ पे आपका एन ए भी बढ़ते रहेगा घटते रहेगा, सब आपका फंड मैनेजर वहाँ पे डील करेगा। आपको ईयरली बारह से चौदह परसेंट, मतलब फिक्स नहीं है लेकिन हाँ इतना मिल जाता है, इवन ज़्यादा ही मिल जाता है, बारह से पंद्रह परसेंट बीस परसेंट ये कहने वाला चीज़ है, लेकिन इससे ज़्यादा ही मिल जाता है। अगर अच्छा फंड, अच्छा अ, सब कंपनी का उसका पोर्टफोलियो वगैरह चेक करके आप लगाओगे तो इससे ज़्यादा ही मिल जाता है। और सेक्टर देखो, उस पर काम करो आराम से। तो अभी भी मार्केट में तेज़ी है, मार्केट अभी भी आपको अगर पॉजिटिव अच्छा स्टॉक चुन रहे हो तो आप अभी भी बने रहो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और आराम से देखिए, इ-, इ-, बैंकिंग को छोड़िए, अभी बैंकिंग जितना देना था दे दिया, अभी लॉस दे रहा है तो बहुत हज़ारों स्टॉक है भाई, कहीं ना कहीं से आपको बन जाएगा। तो दिमाग नहीं लगाना है कि एक ही बैंक पे चल रहा है तो चल रहा है, एक ही सेक्टर पे चल रहा है, गिर रहा है गिरने दीजिए। बहुत सारा स्टॉक है जो ब्रेकआउट पे है, उसको देखिए, वहाँ से आप दिमाग लगाइए, वहाँ से कमा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक ही सेक्टर में क्रैश आ गया तो एकदम सेंटीमेंट को ही चेंज कर लेना। प्रॉफिट बुकिंग होगा, जो भी अभी बजट आने वाला है एक ता-, दो तारीख को, तो वहाँ पे भी थोड़ा सा मार्केट बहुत ज़्यादा अभी उसको देख करके फ्लैक्चुएशन रहेगा, तो टेंशन उसका मत लीजिएगा। और बाकी पॉजिटिव माइंड से बने रहिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। हरे कृष्णा।